Assalamu alaikum students, how are you? I hope you will be fine. According to your schedule, this is your S.ST period. Now open your S.ST book from page number 22. Put date on page number 22. 16 जून है आज हमारे पास और रीडिंग आप सेंटर में राइट करेंगे और डे है आपके पास ट्यूसडे, ठीक है बेटा। तो आज हमने जस्ट 22 पेज की रीडिंग करनी है। सारे बच्चे अपनी बुक पे डेट एंड डे मेंशन कर लें। लैंड फॉर्म्स के बारे में हमने पढ़ना है। जैसे कि आप जानते हैं कि अल्लाह ताला ने हमारी ज़मीन को बहुत ज़्यादा कुदरती वसाइल से नवाजा है, ठीक है। जैसे कि पहाड़, दरख्त, ये सारी चीज़ें क्या हैं, ये कुदरती वसाइल में आती हैं। पानी, ठीक है, तो ये क्या है, ये कुदरती वसाइल में ही आती हैं ना ये सारी चीज़ें। इसी तरह लैंड फार्म्स क्या चीज़ हैं, लैंड फार्म्स वो चीज़ें होती हैं बेटा जिनसे मिलकर हमारी ज़मीन बनी है, जैसे कि mountains, plains, valleys, desert and hills, ठीक है। ये सारी चीज़ें क्या हैं, ये लैंड फार्म्स हैं। क्यों लैंड फार्म्स हैं? क्योंकि ये इनसे मिलकर हमारी ज़मीन की सतह बनी है, ठीक है जी बेटा। तो आपको ये बुक पे जो आपकी ये बुक पे ये आपको कुछ पिक्चर्स नज़र आ रही हैं, ठीक है, ये लैंड फॉर्म्स की हैं, ठीक है। डिफरेंट लैंड फॉर्म्स की आपको पिक्चर्स दिखाई गई हैं, mountain, hills, plains, valleys, desert, ठीक है, ये आपको पिक्चर्स दिखाई गई हैं। अच्छा जी, आप लोगों में से कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो कि जो कि पहाड़ी मकामात पर गए होंगे, यानी कि उन्होंने पहाड़ी मकामात की सैर की होगी, जैसे कि गिलगित के इलाके, ठीक है, नथिया गली, मरी, ठीक है। तो इन इलाकों की आप में से कुछ बच्चों ने सैर की होगी, कुछ बच्चे गए होंगे, ठीक है। तो आपने वहाँ देखे होंगे बड़े बड़े ऊंचे ऊंचे पहाड़, ठीक है, और आपको वहाँ पे ज़्यादातर हरियाली, सब्ज़ी, सब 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 कुछ नज़र आता होगा, क्योंकि वहाँ पे हरियाली ज़्यादा होती है ना, हर तरफ आपको हरे हरे दरख्त नज़र आते हैं, ऊंचे ऊंचे पहाड़ नज़र आते हैं, ठीक है। तो वो बहुत खूबसूरत इलाके हैं। अच्छा, अब होता क्या है, सर्दियों के मौसम में उन पहाड़ों पर बर्फ़बारी होती है और बहुत ज़्यादा लोग जो हैं बर्फ़बारी देखने के लिए जाते हैं, ऐसे पहाड़ी मकामात का रुख करते हैं, ठीक है। तो बर्फ़बारी होती है और फिर गर्मियों के मौसम में जब वो बर्फ़ मेल्ट होती है बेटा, तो वो पानी बनकर नीचे आती है जब, तो वो पानी कहाँ चला जाता है, दरियाओं में चला जाता है और पानी फिर दरियाओं से होता होता सीधा समंदर में चला जाता है, ठीक है बेटा। तो अब हम इसकी रीडिंग स्टार्ट करते हैं। Now put finger, सारे बच्चे फिंगर रखेंगे और मेरे साथ साथ टेक्स्ट पे मूव करेंगे। ओके स्टूडेंट्स जी बेटा, हमने पढ़ना है लैंड फॉर्म्स। क्या लफ्ज़ है ये? लैंड फॉर्म्स, ठीक है। द अर्थ है, the earth surface is made up of many land forms such as mountains, plains and valleys. ज़मीन की सतह बहुत ज़्यादा लैंड फॉर्म से मिलकर बनी है, जैसे कि mountains, plains, valleys, hills, desert. ठीक है। Aamir has collected some pictures of different landforms of Pakistan. अब आमिर ने ये जो आपकी बुक पे आपको पिक्चर्स नज़र आ रही हैं, ये आमिर ने पाकिस्तान में जो लैंड फॉर्म्स हैं उनकी पिक्चर्स कलेक्ट की हैं। ठीक है। अब पहला जो है हम कौन सा लैंड फॉर्म पढ़ेंगे? माउंटेन्स। माउंटेन्स के बारे में हम पढ़ेंगे। ठीक है, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया। A mountain is a very high landform. The top of the mountain is called its peak. Snow falls on very high mountains in winter. Trees grow on the lower slopes of most mountains. Mountains. Rivers also flow from some very high mountains. ठीक है, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि जो पहाड़ होते हैं ऊंचे ऊंचे होते हैं और इनकी जो चोटी होती है, ठीक है, यानी कि ये आपको जिनका ऊपर वाला हिस्सा नज़र आ रहा होता है इसको माउंटेन की टॉप बोलते हैं और इसको इसको क्या बोलते हैं? पीक बोलते हैं। ठीक है, ये जो आपको कोना सा बना हुआ नज़र आ रहा होता है, इसकी ये जो चोटी होती है इसको क्या बोलते हैं? पीक बोलते हैं। सर्दियों के मौसम में पहाड़ों पर पहाड़ों पर बर्फ़बारी होती है और आप में से बहुत ज़्यादा लोग ऐसे होते हैं जो घूमने भी जाते हैं, ठीक है, बर्फ़बारी देखने जाते हैं। और जो है गर्मियों के मौसम में जब ये बर्फ़ मेल्ट होती है तो ये पानी मेल्ट होके कहाँ चला जाता है? रिवर्स में। इसमें यही सब कुछ था जो मैं आपको पहले बता चुकी हूँ। अब हम पढ़ते हैं hills. A hill is not as high as a mountain. अब हिल्स में और माउंटेन में फ़र्क क्या होता है कि माउंटेन्स जो हैं वो ऊंचे होते हैं और जो हिल्स होती हैं वो इतनी ऊंची नहीं होती हैं, यानी कि ये इतनी ज़्यादा हाई नहीं होती हैं। And its shape is more rounded, और ये जो है इनकी शेप कैसी होती है? राउंडेड, राउंड होती हैं ये, ठीक है। Trees and plants grow on hills. Trees और प्लांट्स जो हैं वो कहाँ ग्रो करते हैं? हिल्स में, हिल्स पर ग्रो करते हैं। ठीक है बेटा, तो आज आपका सिर्फ एक ही पेज था, पेज नंबर ट्वेंटी टू, इसमें आपने माउंटेन्स के बारे में पढ़ा और हिल्स के बारे में पढ़ा। ठीक है बेटा, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा और रीडिंग आपने सही से करनी है S.ST स्टूडेंट्स। अल्लाह हाफिज़।